Jalandhar की लोकसभा सीट पे आज चुनाव के नतीजे आए हैं, जिस पे आम आदमी पार्टी की ऐतिहासिक जीत हुई है। अभी तक लगभग अट्ठावन हजार वोट से आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट रिंकू जी आगे चल रहे हैं। थोड़ा सा गिनती और बाकी है, लगभग शायद दस हज़ार वोट की गिनती और बाकी है। आ, ये बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड जीत है और इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि ये कांग्रेस का गढ़ रहा है। पिछले साठ साल में से पचास साल यहाँ पे कांग्रेस जीतती रही है, तो आ, उस गढ़ के अंदर सेंध मार के आम आदमी पार्टी जीती है। पिछले साल हमारी सरकार बनी थी पंजाब के अंदर, एक साल बाद के बाद ये चुनाव हुआ। किसी भी नई सरकार के लिए पहला साल बहुत कठिन साल होता है, बहुत कठिन, क्योंकि पुरानी सरकार ने जितने भी गलत काम किए थे पुरानी सरकारों ने, वो हमने एक तरह से लीगेसी की तरह हमने इनहेरिट किए थे। आ, और बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, उन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते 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 पंजाब की आम आदमी पार्टी की भगवंत मान सरकार ने एक अपने लिए इतना पॉजिटिव वातावरण क्रिएट किया कि जितने काम किए, हम तो केवल काम की राजनीति करते हैं, ना हम धर्म की राजनीति करते हैं, ना हम जात की राजनीति, केवल काम, हमारे कामों के बेसिस पे हम वोट मांगते हैं लोगों से। तो एक तरह से पंजाब की जनता ने, Jalandhar की जनता ने, और Jalandhar का जो ये नतीजा, ये पंजाब का मूड है, पूरे पंजाब का मूड इस तरह इसमें दिखाई देता है। उन्होंने भगवंत मान साहब के आम आदमी पार्टी की सरकार के कामों पे ठप्पा लगाया है कि जी लगे रहो, बहुत अच्छा काम कर रहे हो, इसी तरह से करते रहो, हम आपके साथ हैं। ये बहुत बड़ा मैसेज है। तो Jalandhar की जनता को मैं बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, पंजाब की जनता का मैं बहुत दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, बधाई देना चाहता हूँ इसके लिए। मैं थोड़े से आंकड़े आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। पिछली बार बानवे सीट्स जीत के हमने सरकार बनाई थी, आज से लगभग सवा साल पहले। वो एक वेव थी आम आदमी पार्टी की। उस वेव में भी Jalandhar की लोकसभा सीट में नौ विधानसभाएं आती हैं, उन नौ में से हम केवल चार जीत पाए थे, बाकी पांच कांग्रेस के पास चली गई थी। तो ये इतना जबरदस्त कांग्रेस का गढ़ माना जाता है कि नौ में से चार ही हम जीत पाए, उस वेव के अंदर भी पांच सीट कांग्रेस जीत गई। आज उस नौ में से सात सीटें आम आदमी पार्टी जीती है, केवल दो Jalandhar सेंट्रल और Jalandhar नॉर्थ की सीटों पे हम थोड़ा पीछे हैं। पिछले साल असेंबली का जो चुनाव था विधानसभा का, उसमें हमें पूरे पंजाब में बयालीस परसेंट वोट मिले थे, लेकिन Jalandhar में हमें बहुत कम वोट मिले, हमें अट्ठाईस परसेंट वोट मिले। आज इसको हमने बढ़ा के हम लगभग चौंतीस परसेंट वोट पे हैं और Jalandhar जीत रहे हैं।
पिछले बार असेंबली चुनाव में चार विधानसभाएं ऐसी थी, शाहकोट, आदमपुर, फिल्लौर और Jalandhar नॉर्थ, जहां पे हम तीसरे नंबर पे थे। आज इन चार में से तीन सीटें हम जीत गए हैं और एक सीट पे हम सेकंड नंबर पे हैं। और 2019 के चुनाव में, लोकसभा चुनाव में Jalandhar Jalandhar सीट से, लोकसभा की सीट से हमें केवल ढाई परसेंट वोट मिले थे। आज हमें चौंतीस परसेंट वोट मिले हैं और हम जीते हैं। दूसरी पार्टियों ने, बीजेपी ने एक नेता के, अटवाल साहब के बेटे, चरणजीत सिंह अटवाल के बेटे को टिकट दिया था। कांग्रेस ने संतोष सिंह चौधरी के बेटे को टिकट, बेपत्नी को टिकट दिया था। दोनों को हरा के पंजाब की जनता ने परिवारवाद को हराया है और काम की राजनीति को वोट दिया है। 2014 में आम आदमी पार्टी की चार सीटें थी लोकसभा में, 2019 में एक सीट रह गई और फिर जब मान साहब पंजाब के मुख्यमंत्री बने तो एक भी सीट नहीं बची। आज आम आदमी पार्टी की लोकसभा में एंट्री हो रही है, एक सीट से एंट्री हो रही है और मैं समझता हूं कि बहुत जल्दी आम आदमी पार्टी का लोकसभा के अंदर बहुमत भी होगा। भगवान ने अगर चाहा और देश की जनता ने अगर चाहा तो। आम आदमी पार्टी अब नेशनल पार्टी बन चुकी है, तो एक लोकसभा ही ऐसी जगह थी जहां आम आदमी पार्टी की मौजूदगी नहीं थी, अब वहां भी आम आदमी पार्टी की मौजूदगी हो गई है। मैं फिर से पंजाब की जनता को, Jalandhar की जनता को बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं।
बहुत बहुत धन्यवाद जी। Jalandhar लोकसभा में जो बाई इलेक्शन हुआ उसमें जो नतीजे आज आए वो आम आदमी पार्टी के कामों पर लगभग चौदह महीने अभी हुए नहीं हैं। सोलह मार्च को हमने ओथ ली थी, सोलह मई को चौदह महीने होंगे, तो लगभग चौदह महीने पुरानी सरकार के कामों पर पॉजिटिव मोहर लगाना बहुत बड़ी बात है। जैसा कि हमारी पार्टी के सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल जी ने कहा कि हम धर्म की या जात पात की राजनीति नहीं करते। हम मोहल्ला क्लिनिक गिन, गिना रहे थे, जो आम आदमी क्लिनिक हमने पंजाब में बनाए हैं पाँच सौ अस्सी। हम वहाँ स्कूल ऑफ एमिनेंस की बात कर रहे थे, स्कूलों के नाम पे वोट मांग रहे थे। हम वहाँ पर बिजली का बिल ज़ीरो जो आया उसको आगे कैसे लेके जाना है, ऐसे ही ये जारी रहेगा। उसके लिए बिजली जो हमारा पी एस पी सी एल है उसका बजट हमने जो पे कर दिया उस पे वोट मांग रहे थे। हम इंफ्रास्ट्रक्चर से जो है उसके नाम पर वोट मांग रहे थे। हम व्यापारियों से बात कर रहे थे, किसानों से बात कर रहे थे, मजदूरों से बात कर रहे थे, हर एक की भलाई की बात कर रहे थे। इसीलिए ये बहुत ही अच्छी बात है कि लोग पॉजिटिव राजनीति को पसंद करने लगे। ये शुरुआत दिल्ली से हुई थी, जब 28 सीटें आई थी, फिर उसके बाद 67 आई, 60, उसके बाद 63 आई। तो अरविंद केजरीवाल जी ने जो काफिला शुरू किया था रामलीला ग्राउंड से, वो आज एक नेशनल पार्टी के रूप में बहुत बड़ा बन गया है। 92 एमएलए हमारे पंजाब की विधानसभा में, 63 एमएलए हमारे दिल्ली की विधानसभा में, 5 एमएलए हमारे गुजरात की विधानसभा में, 2 एमएलए हमारे गोवा की विधानसभा में, 10 एमपी हमारे राज्यसभा में और आज के बाद 1 एमपी हमारा लोकसभा में है। तो नेशनल पार्टी बनने के बाद कोई ऐसी संवैधानिक संस्था नहीं है जिसमें हमारा योगदान या हमारा हिस्सा ना हो। ये सब आम आदमी पार्टी की टीम, जो वॉलंटियर, जो अपने जेब से खर्चा करके घर से निकलते हैं और निकल के काफिले के रूप में एक बड़ा रोड शो बना देते हैं, तो ये उनकी जीत है। अरविंद केजरीवाल जी ने बहुत टाइम दिया पंजाब के लिए और अलग-अलग भी गए हम, और जितने भी वॉलंटियर और ओहदेदार साहबान थे उन सबकी जीत है। मैं जिन्होंने हमें मान सम्मान दिया, हम पर फूलों की वर्षा की, हम हमको अपने अपने कहीं ना कहीं बुला के मान सम्मान दिया, हमारी इज्जत की, मैं उनको तो बधाई देना ही चाहता हूं दिल से। लेकिन जिन्होंने हमको गालियां दी, हमारे बारे, बारे में आपत्तिजनक टिप्पणियां की, अनाप शनाप बोला पर्सनल लाइफ के बारे में, उनको भी मैं कहता हूं कि वो भी, उनका भी भला हो। अब उनको शायद पता चल गया होगा कि ये बातें पुरानी हो चुकी हैं कि किसी पर कोई भी इल्ज़ाम लगा दो, ये हो गया वो हो गया, लोग इस पर ध्यान नहीं देते। लोग ये चाहते हैं जी हमारे बच्चे को पढ़ाई अच्छी मिलेगी, हमारे बच्चे को रोज़गार मिल जाएगा, हमारे बिजली का खर्चा कम हो जाएगा, हमें बुज़ुर्गों का इलाज फ्री हो जाएगा। लोगों, लोगों को इस, ये मुद्दे चाहिए। शायद आने वाले दिनों में वो जो भटके हुए लोग हैं वो भी शायद अपनी जो है लाइन या अपना एजेंडा चेंज करें कि हमें ये एक दूसरे पर कीचड़ फेंकने वाली राजनीति की बजाय हमें विकास की बातें करनी चाहिए। तो जब 92 सीट जीतकर मुख्यमंत्री का मुझे दायित्व दिया था, अरविंद केजरीवाल जी ने मुझ पर भरोसा किया था, तब भी मैंने यही कहा था कि जीतने के बाद हमको अहंकार नहीं करना है। अभी तो हमारी जिम्मेदारी बड़ी है और ज़्यादा मेहनत से काम करना है। अब Jalandhar वालों ने इतना मान सम्मान किया, Jalandhar वालों ने इतना भरोसा किया, उम्मीद और उम्मीद आस जगी है, तो हमको और जिम्मेदारी से काम करना होगा। Jalandhar को कैसे चमकाना है और हमारे पंजाब के शहरों को कैसे हमने चमका के पूरे देश में हमारे स्टेट को नंबर वन बनाना है, ये हमारा अगला मकसद है। रंगला पंजाब, कलरफुल पंजाब जो हमारा टीचा है उसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं। आज जब जीत हुई मेरा हौसला बहुत बढ़ गया, क्योंकि हम लोग जब जा रहे जा, जाते थे, अरविंद जी रोड शो में जाते, हम यही लोग लोगों को कहते थे कि ग्यारह महीने की इलेक्शन है, अगले साल इन दिनों में फिर कोड लगा होगा, दो हज़ार चौबीस की इलेक्शन हो चल रही होगी, बल्कि मार्च में ही लग जाता है, मार्च के एंड में। तो दस ग्यारह महीने हमारे एमपी को मिले हैं, लेकिन दस ग्यारह महीने में ही हम इतना काम करेंगे कि अगली बार हमको हाथ जोड़कर वोट ना मांगने पड़े। अगली बार हमारे काम और कामों के आधार पर जितना हमें समय मिला, पार्लियामेंट में Jalandhar की आवाज़ पंजाब की आवाज़ बन के गूंजेगी, ये मुझे उम्मीद है। और आज लगभग साठ हजार मतों से जीतना, और बाकी सभी इकट्ठे थे, ये बीजेपी, अकाली दल, बीएसपी, कांग्रेस, ये सब इकट्ठे थे। इनकी पीसी अलग अलग होती थी, बस एक एक घंटा पीसी में गैप होता था, कंटेंट सेम ही होता था, एक दूसरे को देते थे कि ये अब तुम ले जाओ, ये गालियां मैंने दी हैं, ये अब तीन बजे दे देना, वही गालियां चार बजे वो देते थे। तो ये इकट्ठे मिलके लड़े। तो लेकिन लोगों ने इन सबको नकार दिया और लोगों ने आम आदमी पार्टी की जो सरकार है उसके वर्क कल्चर पर, उसके ईमानदारी के जो, जो फतवा है, ये ईमानदारी का फतवा फतवा हमें दिया। Jalandhar के लगभग साढ़े आठ लाख से ज़्यादा लोगों ने वोट किया और हम उनकी आसों उम्मीदों पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। और हमारी जिम्मेदारी, इसको हम जिम्मेदारी समझते हैं कि हम Jalandhar के लोगों की उम्मीदों पर पूरा उतर सकें।
सर, इस इस सिचुएशन को कैसे देखते हैं कि लास्ट ईयर आपकी सरकार बनी और कोई नहीं मान रहा था कि आप संगरूर हार सकते हैं, आपकी अपनी सीट थी और इतनी मजबूत पोजीशन में आप संगरूर हार गए और अब बहुत कमजोर पोजीशन में मान रहे थे, कोई आपको जीतता हुआ मान नहीं रहा था, लेकिन ये आप जीते, तो मतलब ऐसा क्या हुआ है और पिछली बार ऐसा क्या नहीं हुआ था?
देखो, आम आदमी पार्टी है, अभी हमारा वोट बैंक जो है हमें भी नहीं पता कौन है। हम किसी सर्वे में नहीं आते, सीधा सरकार में ही आते हैं। कोई नहीं मान रहा था कि सिक्सटी सेवन आ जाएंगी, कोई नहीं मान रहा था सिक्सटी थ्री आ जाएंगी, कोई नहीं मान रहा था बानवे आ जाएंगी। तो हर इलेक्शन का सिनेरियो अलग अलग होता है। तो संग, संगरूर में जो लोगों ने फैसला किया वो भी हम सर माथे पे लिया। उन उन वहाँ क्या कमियाँ रहीं, क्या हम नहीं कर पाए, उनसे सीखा, तो आज हम उन कमियों को दूर करके Jalandhar में कामयाब हैं।
क्या ये 2024 का आम आदमी पार्टी का ट्रेलर है?
पंजाब में
2024 के लिए क्या
पंजाब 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 का
नहीं, पंजाब में तो देखो, पंजाब में Jalandhar में जाना दोआबा की सीट है जो पचास साल से कांग्रेस के पास थी और कोई प्रचार करने भी नहीं जाता था, वोट मांगने भी नहीं जाते थे कांग्रेस वाले। इस बार भी नहीं आए, इस बार भी कोई नेता बड़ा Jalandhar में वोट मांगने नहीं आया। उनको लगता था ये तो हमारी सीट है, पक्की है, लोगों को वोट देनी पड़ती है, लेकिन अब ऐसा नहीं है, तो बदल गया है। दो से इस सीट के जीतने के बाद लोकसभा में हमारी परफॉर्मेंस और अच्छी हो जाएगी, विधानसभा में हम ऑलरेडी हैं और इतना अच्छा काम करेंगे 2024 में तेरह में से तेरह सीटें जीते हम। हम अपनी मेहनत में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे।
सीएम साहब सीएम सर सवाल आपसे ये है कि दोआबा रीजन और दोआबा रीजन में भी Jalandhar की सीट और वो भी सिंपैथी वोट, ये सारी चीजें थी। ऐसे में एक्स फैक्टर क्या रहा जो आम आदमी पार्टी को इतनी बड़ी जीत दिला गया कि पांच हजार से हार और पचास हजार से जीत हो गई?
एक ही फैक्टर था, वो था काम। आ, पिछले एक साल के अंदर मान साहब के नेतृत्व में पंजाब की आम आदमी पार्टी की सरकार ने जो काम किया है वो काम अपने आप में बोलता है। हर क्षेत्र के अंदर बिजली फ्री हो गई, बिजली के पावर कट लगने बंद हो गए। कोई सोच नहीं सकता था पहले सात सात आठ आठ घंटे के साल भर पहले पंजाब में पावर कट लगते थे, अब पावर कट नहीं लगते पंजाब के अंदर। बिजली ठीक हो गई, अब मोहल्ला क्लिनिक बनने चालू हो गए। सबसे बड़ी बात है कि लॉ एंड ऑर्डर जो कहते थे इनसे संभलेगा नहीं, बॉर्डर स्टेट है इनसे संभलेगा नहीं, अब लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल स्टेबल हो गया वहाँ पे। साल भर लगा हम लोगों को, क्योंकि पिछली सरकारों का जो वो था वो हमने इनहेरिट किया, लेकिन अब लॉ एंड ऑर्डर के जो अमृतपाल का जो पूरा वो हुआ, जितनी मैच्योरिटी के साथ मान साहब ने उसको डील किया, सब लोग इसकी इनकी तारीफ कर रहे हैं। तो बहुत सारे काम एक साल के अंदर जितने काम हुए, नौकरियाँ कितनी दी, उनतीस हजार सरकारी नौकरियाँ दे दी।
नौकरियाँ से उनतीस हजार।
और आपको शायद ये नहीं पता, जान के ताज्जुब होगा, पिछले एक साल से इन्होंने देश भर के अंदर घूम घूम के पंजाब के लिए चालीस हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट शुरू हो गया है। ये एमओयू साइन नहीं हुए, नॉर्मली तो एमओयू फर्जी साइन होते हैं। वहां पे भूमि पूजन चालू हो गया है, फैक्ट्रियों का लगने का, जमीनें खरीद ली गई हैं, नारियल फोड़ दिया गया है। तो चालीस हजार करोड़ की इंडस्ट्री लगने का इन्वेस्टमेंट ये लेके आए हैं, जिससे ढाई लाख बच्चों को नौकरी मिलेंगी। तो जो इन वो काम है, काम बोलता है, वही एक्स फैक्टर है, वही वाई फैक्टर है, वही जेड फैक्टर है।
सर दो और चुनाव थे उत्तर प्रदेश के निकाय चुनाव में भी आम आदमी पार्टी कई सीटों पर आगे कई जीत रही है, लेकिन कर्नाटक में नतीजा आप लोग के अनुकूल नहीं है। 209 सीटों पर लड़े लेकिन कहीं भी सकारात्मक परिणाम नहीं है।
सर कहीं ना कहीं शुरुआत करनी पड़ती है, तो शुरुआत है, वहाँ भी एक समय आएगा जब जीतेंगे, हर जगह जीतेंगे।
लेकिन सर वहां
उत्तर प्रदेश के लिए
उत्तर प्रदेश में अभी कई जगह से नतीजे आ रहे हैं। अभी अभी मेरी संजय सिंह जी से बात हुई थी और काफ़ी उत्साहवर्धक नतीजे हैं, और मैं समझता हूं कि जल्दी आम आदमी पार्टी जो है उत्तर प्रदेश के अंदर भी अपनी छाप छोड़ेगी।
सर कर्नाटक में बीजेपी के पोलराइज्ड कैंपेन के बावजूद उनको बहुत ही साउंडिंग डिफीट दिख रही है इस वक्त।
इसीलिए उन्हें सोचना पड़ेगा कि ये सारे पैंतरे चलते नहीं है, काम करो। काम तो करते नहीं है वो, तो बिना काम किए उल्टे सीधे उस पर लड़ते हैं और वो चलता नहीं है। जनता जो है, जनता काम मांगती है।